So in actuaries there are in total 13 papers divided into four stages. तो जो पहला स्टेज है वो है हमारा कोर प्रिंसिपल्स का। तो कोर प्रिंसिपल्स में आप देखोगे देयर आर सेवन एग्जाम्स। जो पहला एग्जाम है मैं उसी ऑर्डर में लिख रहा हूं जिसमें एग्जाम एक बंदे को या फिर एक गर्ल को देना चाहिए, ठीक है। तो आइए मैं आपको बताता हूं थर्टीन पेपर। सबसे पहले एक को चालू करना चाहिए CM1 या फिर CS1 से। So basically CM1 is a paper on banking and life insurance and CS1 is a paper on statistics. And जितना भी सारा एम कोड्स का पेपर होगा उसमें आपका Excel बेस्ड एग्जाम भी होगा एंड जितना भी सारा एस कोड्स का एग्जाम होगा उसमें आपका आर Programming का भी एग्जाम होगा, ठीक है। ए नॉर्मल में एक पेपर को पढ़ने के लिए आपको 200 घंटा चाहिए एक बार, फिर आप एक बार रिवीजन करोगे 100 घंटा, फिर एक बार रिवीजन करोगे तो 400 घंटा आपको पढ़ना है छह महीना में। बेसिकली 400 घंटा आपको पढ़ना है 180 दिन में, तो लगभग लगभग दो से तीन घंटा आपको हर रोज पढ़ना है। तो ऐसा नहीं कि आपका सोशल लाइफ चला जाएगा, आप कहीं जा नहीं पाओगे, वैसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो बेसिकली CM1 या फिर CS1, if you are very inclined to study stats तो आप CS1 से चालू करो, if you are very inclined to study maths तो आप CM1 से चालू कर सकते हो, ठीक है। सो बेसिकली जो पहला एग्जाम है वो ये होता है। एंड इसके संग अगर आपको ये है कि मैं एक घंटा और पढ़ सकता हूं या फिर पढ़ सकती हूं, तो आप इसके संग एक सीबी पेपर भी ले सकते हो। सो बेसिकली सीबी में आपके तीन आते हैं। सीबी थ्री समथिंग जो एकदम बकवास पेपर है, it is a paper on business management, वो उसमें ऑनलाइन गेमिंग होता है, आपको कुछ प्रोजेक्ट सबमिट करना पड़ता है। तो सीबी थ्री हम लोग बोलते हैं हमेशा आप टुवर्ड्स द एंड दो, स्टार्टिंग में आप सीबी थ्री मत दो, ठीक है। CB three should be your qualifying paper, मतलब थर्टींथ या फिर ट्वेल्थ पेपर, क्योंकि वो कंपनी पैसा देता है उसका। Most of the companies they give you reimbursement for CB three. So basically CB three is not a paper. CB one and two में CB one is finance, CB one जो है वो है आपका फाइनेंस बेस्ड पेपर, एंड जो CB2 है वो है आपका इकोनॉमिक्स बेस्ड पेपर। सो जो फाइनेंस बेस्ड पेपर है उसमें आपको पूछेंगे अकाउंट्स, ऑडिट, टैक्सेशन रिलेटेड, ठीक है ना, जनरल फाइनेंस, बेसिकली कंपनी में आईपीओ कैसे आता है एंड ऑल, कंपनी का स्ट्रक्चर कैसा होता है, डेट, इक्विटी, ठीक है, ये सब सब के बारे में आपसे पूछते हैं। तो CB2 is a paper on economics जहां पर आपको माइक्रो मैक्रो में डिवाइडेड है। सो, जो सीबी लेवल जो एग्जाम्स है उसमें आपको रफली हंड्रेड आवर्स पढ़ना पड़ेगा एंड जो सीएमसीएस एग्जाम्स है उसमें आपको दो सौ घंटे पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। ये आपका टर्म वन हो गया, ठीक है। इसके बाद में अगर आपने चालू किया है CM1 से तो आप अगले अटेम्प्ट में दोगे CS1, ठीक है। एंड आपने एक सीबी पेपर यहां क्लियर किया तो आप एक और सीबी पेपर यहां पर दे सकते हो, इसलिए मैं यहां पर उल्टा कर देता हूं। मैं यहां पर सीबी बेसिकली अगर आपने यहां CB2 दिया है तो आप यहां CB1 दोगे, यहां आपने CB1 दिया है तो यहां आप CB2 दोगे। तो CB1 is the paper on finance, CB2 is the paper on economics. CS1 मैं यहां पर डाल देता हूं ऑब्लिक CM1। अगर आपने यहां CM1 से चालू किया तो आप यहां CS1 दोगे, अगर आपने यहां CS1 से चालू किया तो यहां आप CM1 दोगे। सो बेसिकली पहले ही साल में आप चाहो डेडिकेटेडली अगर आप दिन का तीन से चार से पांच घंटा पढ़ोगे तो आप पहले ही साल में चार एग्जाम्स क्लियर कर सकते हो।
We will never suggest कि आप दो बड़ा पेपर दो। बड़ा पेपर का मतलब होता है सीएमसीएस। हम लोग हमेशा यही सजेस्ट करते हैं कि आप एक बड़ा पेपर और एक छोटा पेपर आप उसके साथ में दीजिए, ठीक है। अगर आप एक बड़ा पेपर और अगर आप एक छोटा पेपर दोगे तो that is the best combination that you can appear for, ठीक है ना। सो बेसिकली अगर मैं एकदम दोबारा समझाता हूं, आपने यहां मैं संग संग आपको ऑर्डर भी समझाते जाऊंगा कि आपको किस ऑर्डर में एग्जाम देना है। मैंने आपको बोला है ना कि चार से पांच साल में पूरा क्लियर होगा, तो कैसे क्लियर होगा वो देखिए। सो बेसिकली आपने अगर CM1 से चालू किया है तो आप CM1 के संग में CB1 का एग्जाम ले लो। नेक्स्ट अटेम्प्ट में फिर आप दे दो CS1 के साथ में CB2। कोई अटेम्प्ट में आपका कोई पर्सनल कमिटमेंट हो गया, टर्म छोटा है, ऐसा लोग बोलते हैं कि ये टर्म छोटा है ये टर्म लंबा है, तो आप चाहो तो आप एक बड़ा पेपर, एक बड़ा पेपर आपको देना ही है, एक बड़ा पेपर देना है। छोटा पेपर ये आपके ऊपर में और ये हमारे ऊपर में कि हम आपका टैलेंट देखेंगे, अगर हमको लगता है कि आपको एक और छोटा पेपर लेना चाहिए तो हम लोग सामने से आपको आके सजेस्ट कर देंगे, ठीक है ना। सो ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग में आपको दो पेपर लेना ही है, start with only one paper. अगर आपको एक महीना कंफर्टेबल लगता है तो फिर आप आगे उसको करो, ठीक है। ये हो गया। फिर टर्म थ्री में आप दे सकते हो CS2 which is risk modelling का पेपर, ठीक है ना। CS2 का जो पेपर है ये basically again higher level statistics and R programming, ठीक है। सो बेसिकली <clears throat> रिस्क Modelling का पेपर है ये। सो, इसमें भी आपको स्टैट्स एंड आर Programming का, तो CS2 थोड़ा सा डिफिकल्ट एग्जाम है, तो इसीलिए हम लोग सजेस्ट करते हैं जनरली कि CS2 के साथ में आप कोई भी पेपर ना दो, CS2 के साथ में आप कोई भी पेपर ना दो, ठीक है। बट अगर कोई चाहे तो वो सीबी लेवल अगर यहाँ क्लियर नहीं हुआ तो वो यहाँ, यहाँ पर दे सकता है, ऐसा कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। Again there is term four, उसमें आप दे सकते हो CM2। अगर यहाँ पर मान लो सीबी लेवल एग्जाम्स नहीं क्लियर हुए तो या तो इसको यहाँ दे दो या फिर इसको यहाँ दे दो। CM2 is a paper on stock markets, तो CM2 is a paper on stock markets and Brownian motion. So basically इसमें थोड़ा बहुत आपका स्टोकास्टिक कैलकुलस है जो आप लाइफ में पहली बार पढ़ते हो, बाकी this is totally on stock markets, जहां पर आपको, आ, बेसिकली मीन मीडियन से सिखाएंगे कैसे रिटर्न्स कैलकुलेट होता है and what are the risk measures. उसके बाद में there are various models, interest rate models हैं, Financial मॉडल्स है, there is derivatives, future option, call option, put option, उसका derivation, binomial model. So it's in depth on stock markets, ठीक है। So basically these are the papers, आपका पहला stage which is the core principle stage, ठीक है ना। तो सात पेपर है, CB3 मैंने बोला वो आपको अभी नहीं देना, वो आप बाद में दोगे, like it should be your, uh, maybe your tenth exam, वो कोई, वो आप कभी भी दे सकते हो, ठीक है ना, उसका कोई इशू नहीं है। सो ये, ये आप पहला चाहो तो पहले दो साल में आप ये छह पेपर क्लियर कर सकते हो, जो आपका स्तंभ है। स्तंभ मतलब बेसिकली जो पिलर्स होते हैं, एक जो बिल्डिंग जो बनता है उसके जो पिलर्स होते हैं, जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं, जो स्तंभ है, वो ये, अ, बेसिकली ये आपके छह पेपर्स माने जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में इन योर टर्म फाइव, उसके बाद में in your term five you give a challenging paper which is CP1 actuarial practice. Now comes the next stage, which is core practices. So core practices are three. There is CP1, CP2 and CP3. Again, in these three exams, CP1 is very easy. Sorry, CP1 is very challenging, and in your term six, and your term 7. So CP1 is actuarial practice. इसमें बेसिकली क्या होता है, वो लोग आपको बोलेंगे कि, अ, एक एक्वेरियम बनाना है। सो एक्वेरियम कहाँ बनाना है, एक्वेरियम के आसपास में क्या होना चाहिए, एक्वेरियम का कैश फ्लोज कैसे आएगा, एक्वेरियम बनेगा तो कैसे बनाना है, उसमें क्या रिस्क है, क्या रिवॉर्ड है, एक्वेरियम में मछलियाँ कहाँ से आएँगी, कौन-कौन हमारे वेंडर्स होंगे। सो बेसिकली आपसे कुछ भी पूछ सकते हैं, आपसे यहाँ पर कुछ भी, आपका इमेजिनेशन, आपका, अ, बेसिकली आप कितना पॉइंट्स ऐड कर पा रहे हो। जैसे फॉर एग्जांपल एक बैंक लॉस में जा रहा है तो वो क्यों जा रहा है, the kind of risk a bank can face, ठीक है। आज जैसे यूएस में 2006-7 में जो क्रेडिट क्राइसिस हुआ वो क्यों हुआ, because loans were given to sub prime borrowers, मतलब जिसका औकात नहीं है लोन का उसको भी लोन पास हो जा रहा था, because bank managers were having a commission कि अब जितना लोन पास करोगे आपको उतना कमीशन मिलेगा। एंड अल्टीमेटली क्या हुआ, पूरा इकोनॉमी कोलैप्स हो गया, ठीक है। So basically CP1 is a challenging exam that I accept, but challenging in the sense मतलब व्हाट, आपको स्टडी पढ़ना है। जैसे मैं आपको बताता हूँ CM1 में क्या है, आप 6 दिन पढ़ रहे हो, एक दिन हल्का नहीं पढ़ा चल जाएगा, बट ये एक ऐसा एग्जाम है जहाँ आपको 3 से 4 महीना लगातार एकदम कंसिस्टेंटली पढ़ना है, बिकॉज लोग ऐसा बोलते हैं कि तेरह का तेरह पेपर में बहुत ज्यादा मैथ्स है, बहुत ज्यादा स्टैट्स है, अगर तेरा मैथ्स में 100 आउट ऑफ 100 नहीं आया ना तो तू नहीं कर सकता, ऐसा नहीं है। अगर किसी का बेसिकली अगर कोई प्योर मैथ्स स्टूडेंट है और अगर कोई बिजनेस मैथ्स का स्टूडेंट है, जैसे मान लो बिजनेस मैथ्स वाले लोगों को थोड़ा बहुत एफर्ट एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा, एंड वो लोग अगर थोड़ा बहुत मैथ्स पे ज्यादा फोकस करते हैं तो वो लोग को आगे भी उतना कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आपको जो भी न्यूमेरिक्स देखने को मिलेंगे वो इन्हीं में ज्यादा करके देखने को मिलेंगे सीएमसीएस एग्जाम्स में, एंड CP1 में आपको न्यूमेरिक्स बिल्कुल नहीं देखने को मिलेगा, बहुत कम देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको basically case study based paper आता है, ठीक है। सो CP1, उसके बाद वाले में आपको जैसे मैंने बताया कि, अ, आपको जैसे 2 एसपी देना है, स्पेशलिस्ट प्रिंसिपल्स आपको 2 देना है, basically a list of 9 to 10 exams are there, जिसमें से आपको एनी 2 देना है, ठीक है। सो बेसिकली आप यहाँ पर दे सकते हो एसपी का पेपर 1, एसपी का पेपर 1 और उसके संग में आप क्लब कर सकते हो CP2 oblique CP3। So CP2 is the paper on modelling and CP3 is the paper on communications, ठीक है ना। So by this time if you are working, if you are working तो आपको ऑलरेडी पता होगा। फॉर एग्जांपल आप हेल्थ डोमेन में काम कर रहे हो तो आप हेल्थ का पेपर दोगे, अगर आप लाइफ डोमेन में काम कर रहे हो, अगर आप फाइनेंस डोमेन में काम कर रहे हो, आप रिस्क मैनेजमेंट डेरिवेटिव्स में, तो आप वो वाला पेपर दोगे, राइट। अगर आप कैपिटल Modelling कर रहे हो तो आप वो वाला, तो आपको देखना पड़ेगा आप कौन से डोमेन में काम कर रहे हो, आपका एरिया ऑफ एक्सपर्टीज क्या है, वही वाला स्पेशलिस्ट पेपर दोगे। So basically 2 specialist papers you need to give. In the 7 term you can give SP Paper two along with that you can complete CP two three. So अगर मान लो आपने यहाँ पर CP3 दिया, CP3 is a paper on communications. तो हम लोग जैसे बोलते हैं एक वर्ड मॉर्बिडिटी, सो एक लेमैन को मे बी एक बार में नहीं समझ में आए। So how to communicate actuarial tone to non actuarial audience, there should not be any jargons while, for example मैं बोलता हूँ लैप्स, तो बेसिकली हो सकता है एक बार नॉन actuarial ऑडियंस को उतना नहीं समझ में आए। मैं बोलता हूँ uh, कोई एक particular assumption, uniform distribution of death, तो हो सकता है अभी आप लोग को उतना नहीं समझ में आ रहा है। So basically how can we communicate, how can we communicate actuarial terms to non-actuarial audience, ठीक है ना, how, how we communicate. So it's a paper on communication. CP2 is a paper on modeling. So modeling का मतलब क्या होता है, बेसिकली how, uh, आपको पूरा Excel पे मॉडल बनाना पड़ेगा। बेसिकली वो लोग आपको पूरा एक देंगे, केस स्टडी बेस देंगे और वो आपको पूरा Excel पे कंप्लीट करना है, how to keep checks. Excel में बहुत बार एरर्स का भी वो होता है, तो वो सब सब पूरा आपको Modelling का वो यहाँ पर करना है। सो, ये दोनों exams again they are very simple. मैं भूल से CP1 के लिए बोल दिया था। These two exams are again very simple, like if you are practicing regularly, you are working, तो आपको इस पेपर में उतना प्रॉब्लम नहीं होगा। Nowadays students they are also giving these exams, so उतना कोई प्रॉब्लम नहीं होता। Now next comes the eighth exam, eight basically eighth term, which is the SA paper, which is the SA paper specialist advanced. So there are four stages: core principles, core practices, specialist principles and specialist advanced. So basically the four stages. So यहाँ पर आपके हैं सेवन एग्जाम्स, यहाँ पर है तीन, यहाँ पर है दो और यहाँ पर है एक। अगेन स्पेशलिस्ट एडवांस्ड पेपर में भी बहुत सारे एग्जाम्स हैं। आप सिर्फ वही एग्जाम दोगे जो आपके इंटरेस्ट का है, आप वही एग्जाम दोगे जो आपके इंटरेस्ट का है, ठीक है। So this is how you can plan your exams. हो सकता है मैंने यहाँ पर चार ट-, आ, चार साल आठ टर्म में बनाया, हो सकता है किसी को पांच साल दस टर्म भी लग जाए, ठीक है। इट्स एवरीबडी, सबका खुद का अपना टाइमलाइन है, ऐसा कोई स्ट्रेस और प्रेशर नहीं लेना है। अगर आपको एक एक पेपर करके देना है, आप इजीली इसको छह साल में कंप्लीट कर सकते हो। देयर आर थर्टीन एग्जाम जो CB3 आप कभी भी दे सकते हो। अगर आप एक पेपर भी दोगे तो भी आपका छह साल में कंप्लीट हो जाएगा। ऑन एन एवरेज अगर आप इसको कंपेयर करते हो बाकी कोर्सेज के साथ में, तो एमबीए जब आप करते हो आप कॉलेज के बाद करते हो। सो अगेन तीन साल ग्रेजुएशन का, अभी तो चार साल हो गया, तो चार साल ग्रेजुएशन का, दो साल एमबीए का, छह साल। सीए अगेन आपको पांच से छह साल लगता है। तो actuaries is also full time course जहां पर आपको पांच से छह साल डेडिकेटेडली इन्वेस्ट करना पड़ता है।